नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। basic shiksha vibhag से संबंधित एक महत्वपूर्ण वीडियो मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आया हूं। दिनांक 10 अप्रैल को संपन्न महानिदेशक महोदय स्कूल शिक्षा की वीसी में सत्र 2023-24 हेतु DBT के प्रथम चरण के लिए महत्वपूर्ण निर्देश प्रदान किए गए हैं। जैसा कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में बताया, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में क्या-क्या निर्देश दिए गए हैं DBT के प्रथम चरण के लिए। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप चाहते हैं इस तरह की informative video आपको एक प्लेटफार्म पर मिले तो उसके लिए मैंने informative video व्हाट्सएप ग्रुप और informative वीडियो टेलीग्राम ग्रुप बनाए हुए हैं। आप चाहें तो मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पर क्लिक करके आप मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। दिनांक 10 अप्रैल को संपन्न महानिदेशक महोदय स्कूल शिक्षा की वीसी में सत्र 2023-24 हेतु DBT के प्रथम चरण हेतु जो जो निर्देश प्राप्त हुए हैं उनमें सबसे पहला जो निर्देश है वो है सर्वप्रथम DBT के कार्य हेतु प्ले स्टोर से प्रेरणा आधार DBT ऐप को डाउनलोड करना होगा। याद कर लीजिए, प्रेरणा आधार DBT ऐप, इसको डाउनलोड करें। यदि पहले से है तो उसको सबसे पहले आपको अनइंस्टॉल कर दें और उसके बाद जो लेटेस्ट वर्जन है उसको आप इंस्टॉल करें। उसके बाद विगत वर्ष के सभी छात्र छात्राएं अगली कक्षा में प्रोन्नत कर दिए गए हैं। जिस कक्षा में बच्चा था उससे अगली कक्षा में उसे प्रोन्नत कर दिया गया है। सर्वप्रथम उन्हें चेक कर कर पोर्टल पर वेरीफाई करना सुनिश्चित करें। आपको चेक करना है कि वो आपके विद्यालय में है या नहीं, उसको आपको वेरीफाई करना है। जो छात्र छात्राएं स्कूल में ना हो उन्हें पोर्टल से आप डिलीट कर दें। वेरीफाई उनको ही करना है जो आपके स्कूल में है, जो नहीं है उनको पोर्टल से डिलीट कर देना है। पोर्टल पर सभी प्रोन्नत छात्र छात्राओं को पहले विद्यालय स्तर से सत्यापित या वेरीफाई करना होगा। यदि कोई संशोधन हो तो आप कर सकते हैं। इसके उपरांत ही नव प्रवेशी बालक बालिकाओं का एनरोलमेंट या पंजीकरण हो पाएगा। सबसे पहले आपको सारे बच्चों को वेरीफाई करना है, उसके बाद ही जो नए बालक आपके स्कूल में आए हैं, छात्र छात्राएं, उनको आप एनरोलमेंट कर सकते हैं, उनका पंजीकरण कर सकते हैं। नए छात्र छात्राओं अथवा बीच की किसी कक्षा में प्रवेश लेने वाले बालक बालिका से अथवा उसके अभिभावक से यह पता किया जाए कि उसका पहले किसी अन्य स्कूल में नामांकन होने के साथ-साथ प्रेरणा DBT में पंजीकरण तो नहीं था।
देखिए, वैसे तो बच्चा कुछ नहीं बताएगा, लेकिन अगर वो आप आप आइडिया लगा लीजिए, अगर वो सरकारी स्कूल से आया है कि इससे तो उसका प्रेरणा DBT में पंजीकरण होगा ही, लेकिन कोशिश करें उससे पता करने की कि उसका नामांकन किसी अन्य स्कूल में नामांकन होने के साथ प्रेरणा DBT में पंजीकरण था या नहीं। यदि उसका पंजीकरण विगत वर्षों में किसी स्कूल में हुआ है तो ऐसी स्थिति में उसका पंजीकरण स्टूडेंट ट्रांसफ़र मॉड्यूल से संबंधित स्कूल में ट्रांसफ़र किया जाएगा। दोबारा पंजीकरण होने से वह बच्चा डुप्लीकेट श्रेणी में आ जाएगा। अगर आपने दोबारा पंजीकरण कर दिया बिना पता किए तो डुप्लीकेट की श्रेणी में आ जाएगा, उसकी स्थिति में उसको ट्रांसफ़र करना होगा। नए छात्र छात्राओं का एनरोलमेंट अंग्रेजी भाषा में किया जाए और अभिभावक का वैलिड मोबाइल नंबर फीड किया जाए। जो सारी डिटेल है वह अंग्रेजी में ही भरें और जो अभिभावक है उसका नंबर जो है वही लिखा जाए जो चल रहा हो। परिवार अद्वितीय संख्या में पिता अथवा माता के राशन कार्ड का नंबर भरा जाएगा। उसमें एक ऑप्शन आएगा आपके सामने, परिवार अद्वितीय संख्या, तो उसमें जो है पिता या माता का जो राशन कार्ड है, राशन कार्ड मंगा लें आप और उसका नंबर भरा जाएगा। अभिभावक किस ग्राम पंचायत का मूल निवासी है उसकी ग्राम पंचायत भरी जाएगी। शैक्षिक सत्र 2022-23 और शैक्षिक सत्र 23-24 दोनों सत्रों में छात्र छात्राओं की फोटो अपलोड की जाएगी। देखिए, इस बार छात्र छात्राओं की फोटो भी अपलोड करनी है आपको। प्रेरणा DBT से संबंधित किसी भी तकनीकी समस्या के लिए विद्या समीक्षा केंद्र के toll free number zero five two two three five three eight seven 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 पर आप संपर्क कर सकते हैं। सूच्य हो कि DBT का कार्य समय सापेक्ष है। पुराने छात्र छात्राओं के वेरिफिकेशन का यह कार्य 14 अप्रैल तक 100% होना है। जो आपको वेरीफाई करना है वो आपको 14 अप्रैल तक जरूर करना है। इसी माह धनराशि भेजने का पहला बैच बनेगा, अतः शीघ्रता आपसे अपेक्षित है। तो 14 अप्रैल से पहले पहले आप DBT में इनको वेरीफाई कर दीजिए। तो आज की वीडियो में इतना ही। काफ़ी महत्वपूर्ण निर्देश है, इनका पालन करें, सुनिश्चित करें। आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, वीडियो पे कमेंट्स करें और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को प्रेस कर दें जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।